हाय गाइस, मैं लेके आई हूँ आप सभी के लिए latest update. Please channel subscribe कर लेना। गाइस, विशाल आदित्य सिंह का एक इंटरव्यू आया है और उन्होंने sidharth और shehnaaz दोनों के बारे में बात की है। स्पेशली sidharth के एग्रेशन के बारे में कुछ बात की है जिसे थोड़ा सा लोग गलत समझ रहे हैं, उसको भी क्लियर करूंगी। इससे पहले गाइस देखिए, लास्ट टाइम मेरे से एक मिस्टेक हो गई थी। विशाल ने अपने इन्टरव्यू में सना मकबूल के बारे में बात की थी और मैंने shehnaaz समझा, सॉरी उसके लिए। एक बात और, आप में से कुछ लोग कहते हैं कि मैम इनको हाइप मत करो, जैसे जो भी sidharth और shehnaaz के बारे में अपने इन्टरव्यू में बोलते हैं। गाइस मैं आपको बता दूं, जहां बात sidharth और shehnaaz की होगी वहां बात होगी ही। अगर कोई नेगेटिव बोलता है तो उसको बताना पड़ेगा कि बोलने से पहले समझना चाहिए, और कोई पॉजिटिव बोल रहा है तो उसको अप्रिशिएट भी करना चाहिए। क्योंकि आज के टाइम में हर रिपोर्टर ये सोचता है कि अगर आप sidharth और shehnaaz के बारे में क्वेश्चन करेंगे तो आपका जो इंटरव्यू है वो जरूर हाइप होगा, और इसी को गाइस पॉपुलैरिटी बोलते हैं। जी हाँ, देखिए बात करते हैं विशाल आदित्य सिंह की। इनसे पहले shehnaaz के बारे में पूछा गया, पूछा गया कि उस लड़की की इतनी पॉपुलैरिटी है, इतनी फैन फॉलोइंग है, फिर भी कितनी डाउन टू अर्थ है, बहुत ही क्यूट है। तो विशाल कहते हैं हाँ हाँ हाँ, मैं तो उसके साथ रह के आया हूँ, shehnaaz को पता है कि कितनी मेहनत करनी है अचीव करने के लिए। जी हाँ, वो अपनी ज़मीन से जुड़ी हुई है और लगातार मेहनत कर रही है आगे बढ़ने के लिए, ये उसकी खासियत है। गाइस बिल्कुल सही वर्ड पकड़े हैं विशाल ने shehnaaz के बारे में और बहुत अच्छा बोला है। इसके बाद बात करते हैं sidharth की। तो sidharth के बारे में भी पूछा गया कि भाई इतना ऑरा है, जो यूथ है वो sidharth को बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं। तो गाइस विशाल ने कहा हाँ हाँ मैंने देखा है भाई उसकी फैन फॉलोइंग बहुत ज़्यादा है, जो यंग लोग हैं उसके जैसा बनना चाहते हैं, जो इंडस्ट्री में आते हैं। तो उन्होंने एक बात कही कि ये बोला जाता है भाई sidharth में एग्रेशन बहुत ज़्यादा है, एग्रेशन वो अक्खड़पन बोल रहे थे उसको हिंदी में, जैसे कि विशाल हिंदी ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं है कि बस अक्खड़पन से कोई आगे बढ़ सकता है या उसकी पर्सनैलिटी इतनी अच्छी हो सकती है। तो यहाँ पे गाइस क्या हुआ, अक्खड़पन उन्होंने कई बार यूज कर लिया ये जो वर्ड है, तो लोगों को लगा कि वो उनके एग्रेशन के बारे में बात कर रहे हैं। नहीं, वो ये कह रहे हैं कि केवल एग्रेशन से sidharth ऐसे नहीं है, आप उनकी स्कूलिंग देखिए, उनकी पर्सनैलिटी देखिए, मेहनत देखिए, सब कुछ होना चाहिए तभी इंसान ऐसा बन सकता है sidharth शुक्ला जैसा। तो ये था विशाल का इंटरव्यू sidharth और shehnaaz के जो क्वेश्चन थे। प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर लेना लेटेस्ट अपडेट के लिए। Thank you guys.